Hello friends, myself engineer Sunil Kumar, diploma in civil engineering from GP Madhepura. BCECE board ने जो लेटरल एंट्री का एंट्रेंस एग्जाम डेट पब्लिश किया है, उससे अभी SBT फाइनल ईयर स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि अभी फाइनल ईयर स्टूडेंट का जो एग्ज़ाम होना है सेमेस्टर एग्ज़ाम, वो और जो लेटरल एंट्री का एग्ज़ाम डेट निकाला गया है, दोनों एक साथ दिख दिखने को मिल रहा है। ठीक है, तो अभी जो भी स्टूडेंट BCECE LE का फॉर्म भरे होंगे उनका सेमेस्टर एग्ज़ाम दे पाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट इसको पोस्टपोन कराना चाह रहे हैं और एक कैंपेन स्टार्ट करना चाह रहे हैं। तो देखते हैं कैसे हम प्लानिंग किया जाएगा। और जो भी स्टूडेंट पॉलिटेक्निक कर रहे होते हैं, खासकर अभी बिहार से, तो उन लोगों का एक सपना होता है कि मेरा जिस साल पॉलिटेक्निक क्लियर होगा उसी साल हम लोग लेटरल एंट्री के थ्रू बीटेक में एडमिशन ले लेंगे और लास्टली तीन साल के बाद मेरा बीटेक फाइनल हो जाएगा। ये सही बात भी है, क्योंकि सभी रेगुलर रहना चाहते हैं। अभी BCECE LE के द्वारा जो एग्ज़ाम डेट पब्लिश किया गया है वो अब सेमेस्टर एग्ज़ाम से मैच कर रहा है। देखते हैं कि BCECE बोर्ड की तरफ से क्या नोटिस आया हुआ है उनके मेन वेबसाइट से। जैसे ही आप क्रोम खोलिएगा, इस पर आपको टाइप करना है BCECE board. BCECE board type करने पर आपको BCECE बोर्ड के मेन वेबसाइट पर फर्स्ट ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये फर्स्ट लिंक, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं BCECE बोर्ड के मेन वेबसाइट पर जा सकते हैं। देखिए, कोई भी ऑथेंटिक जानकारी आपको यहीं से मिलेगी, चाहे पॉलिटेक्निक से रिलेटेड हो या बीटेक से रिलेटेड। ठीक है, देखिए यहाँ पर सेक्शन बना हुआ है सारा का सारा, देख सकते हैं। इस सेक्शन में जाते हैं BCECE LE के सेक्शन में। देखिए, जैसे ही आप इस सेक्शन में जाइएगा, यहाँ पे क्लिक करते हैं, आपको BCECE LE के लिए पॉपअप खुल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट निकला हुआ है। तो ये फर्स्ट जो नोटिस है ऊपर ऊपर वाला, उस पर क्लिक करते हैं। देखिए, जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा, एक नोटिस डाउनलोड होके आता है। देख, इंपॉर्टेंट डेट में आपका फर्स्ट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट, यानी सात तारीख को आपका रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा। उसके बाद आप BCECE LE का फॉर्म नहीं डाल पाएंगे। देखिए, आठ को है पेमेंट का सबमिशन डेट, यानी सात तारीख तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और फाइनली आठ तारीख तक आप पेमेंट करके फॉर्म को फाइनल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, तीसरा है online editing of application form, यानी आपके अगर फॉर्म में किसी तरह का गलती हो जाता है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। नौ तारीख से दस तारीख का इसका टाइम दिया गया। देखिए, लास्ट जो अभी दिया गया है अपलोडिंग ऑनलाइन एडमिट कार्ड, ये बीस तारीख को अपलोड होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए डेट ऑफ एग्जामिनेशन, ये जो अभी लेटरल एंट्री के लिए एंट्रेंस एग्जाम लेगा ये छब्बीस तारीख को लेने जा रहा है। तो यहाँ पर समस्या आ रही है।
आपको पता होगा कि सेमेस्टर एग्जाम जो है इक्कीस तारीख से स्टार्ट होगा, इक्कीस, तेईस, पच्चीस और फिर सत्ताईस। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पच्चीस तारीख को एक पेपर है, उसके बाद सत्ताईस तारीख को एक पेपर है और इस बीच में छब्बीस तारीख को BCECE का जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम दे दिया गया है। तो यहाँ पर आप देखिए, एक तो इतने कम गैप में इसका सेंटर और इसका सेंटर बहुत ही दूर रहता है, तो इतने कम गैप में आपको यहाँ से पच्चीस को एग्ज़ाम देने के बाद तुरंत छब्बीस को एग्ज़ाम वहाँ पर देते हुए और फिर सत्ताईस को आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो ये कहीं से भी पॉसिबल नहीं दिख रहा है। ज़्यादातर स्टूडेंट का ये भी डाउट रहता है कि देखिए, ज़्यादातर स्टूडेंट का ये भी समस्या रहता है कि पच्चीस को हम एग्ज़ाम देंगे, उसके बाद छब्बीस को ये एग्ज़ाम देने जाएँ कि ना जाएँ, चूँकि सत्ताईस को फिर एग्ज़ाम देना है, तो ये जो अगला एग्ज़ाम है ये पेपर ख़राब चला जाएगा। ये सही बात है, ये पेपर ख़राब जाना ही है, चूँकि आपको सत्ताईस से पहले एक दिन का जो गैप मिला है उसमें आपको इस पेपर के लिए रिवीजन होना ज़रूरी है। और अगर आप छब्बीस को एग्ज़ाम देने जाते हैं तो एक तो हरासमेंट काफ़ी होगी और उसके बाद आप इस इस पेपर के लिए, अगला पेपर के लिए सत्ताईस तारीख के लिए आप प्रिपेयर बिल्कुल भी नहीं हो पाइएगा। तो इसके लिए देखिए, इस ये जो डेट निकाला गया है BCECE LE बोर्ड की तरफ से, इसके खिलाफ अभी जो भी स्टूडेंट फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं उन लोगों ने कुछ जैसे ट्विटर कैंपेन और कुछ कुछ माध्यम के थ्रू इस एग्ज़ाम डेट को पोस्टपोन कराने का विचार कर रहे हैं। यहाँ पर आप गौर से देखिए इस लेटर को। ये लेटर दिनांक तीन नौ दो हज़ार इक्कीस को पॉलिटेक्निक छात्र संघ जो फाइनल ईयर स्टूडेंट है उनके द्वारा ये टाइप किया गया है। ये जो लेटर है अभी सभी ग्रुप में, कॉलेज ग्रुप में ये यहाँ पे सर्कुलेट हो रहा है। और देखिए इस लेटर का जो विषय है ये स्पष्ट देख सकते हैं कि दिनांक तीन नौ में उल्लेखित BCECE LE परीक्षा की परीक्षा तिथि में परिवर्तन के लिए बीसीसी बोर्ड के द्वारा तीन तारीख को नोटिस निकाला गया है एग्जाम डेट के रिगार्डिंग, तो उस एग्जाम डेट को पोस्टपोन कराने के लिए SBT फाइनल ईयर स्टूडेंट ने ये लेटर टाइप किया है। ठीक है, देखिए क्या इनका रणनीति रहने वाला है इस एग्जाम डेट को पोस्टपोन कराने के लिए। देखिए यहाँ पे लिखा गया कि आदरणीय सर या मैडम, हम सरकारी पॉलिटेक्निक छात्र से diploma सिक्स सेमेस्टर के छात्र हैं और हमारे कॉलेज की विभिन्न शाखाओं के लगभग 90 परसेंट छात्रों ने सरकारी कॉलेज में बीटेक पाठ्यक्रम के लिए प्रवेश पाने के लिए BCECE LE परीक्षा के लिए फॉर्म भरा था। ठीक है, उसके बाद लेकिन हमारी सिक्स सेम की अंतिम परीक्षा पच्चीस नौ और सत्ताईस को SBTE ये नोटिस के रिगार्डिंग यहाँ पे नोटिस दिया गया है को है। ठीक है, पच्चीस तारीख को और सत्ताईस तारीख को है, लेकिन लेटरल एंट्री का जो एंट्रेंस एग्जाम है वो छब्बीस तारीख को आपके द्वारा दिया गया है। इसके कारण एक के बाद एक परीक्षा देना जो कि हमारे लिए बहुत कठिन होगा। और कुछ दिन पहले आई गंभीर बाढ़ के कारण बिहार के विभिन्न हिस्सा में परिवहन सुविधा अभी फिर से शुरू नहीं हुई है। यानी बहुत जगह बाढ़ आ गया था तो वहाँ पर आपका परिवहन जो सिस्टम है वो भी आपको डैमेज हो चुकी है। इसीलिए हमारे लिए BCECE LE का जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो देना और यात्रा करना और फिर सिक्स सेमेस्टर एग्जाम देने के लिए पुनः अगले दिन कॉलेज वापस आना संभव नहीं होगा। जैसे आप पिछले बार ही देख सकते हैं कि 2020 में भी 2020 में अभी जैसे मान लीजिए मधेपुरा कॉलेज का सेंटर सहरसा जाता है तो सहरसा से आपको सेंटर दे दिया था एलई का आरा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सहरसा डिस्ट्रिक्ट से और अगर आरा जाना ये कितना बड़ा टास्क था। तो इसी तरह से यहाँ पर आपको इस इस बार भी समस्या आने वाली है। आगे लिखा गया था, हम आप सभी से अनुरोध करते हैं, BCECE LE board BCC board से अनुरोध करते हैं कि कृपया परीक्षा तिथि में परिवर्तन करें और इसे अक्टूबर के पहले या दूसरे सप्ताह में पोस्टपोन कर दें। ठीक है, ताकि हम सेमेस्टर परीक्षा समाप्त हो जाएं और हमें एक के बाद एक परीक्षा के कारण परीक्षा के तनाव का सामना न करना पड़े। ठीक है, तो ये अभी यहाँ पर सर्कुलेट किया जा रहा है। लेकिन देखिए, मेरा मैसेज सब सभी स्टूडेंट से यही है जो अभी लेटरल एंट्री का फॉर्म डाले हैं और फाइनल ईयर का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं एसबीटी में। देखिए, ये एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन कराना बहुत बड़ा टास्क है, ये आपको पता होगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो ये हो भी सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। आपको सबसे पहले ये जो अभी लेटर लिखा गया है उसका आपको हार्ड कॉपी निकलवा लेना है और आगे उसके बाद देखिए इस पेज के साथ आपको सभी स्टूडेंट का सिग्नेचर और नाम वाली, जैसे मान लीजिए देखिए अगला पेज कोई लीजिएगा, उस पेज में अपना नाम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप नेम लिख सकते हैं और देखिए नेम के बाद आप अपना बैच लिख सकते हैं 2021 और देखिए यहाँ पे अपना रोल नंबर लिख सकते हैं और इस तरह से दूसरा स्टूडेंट, और इस तरह से आपको सिग्नेचर करवा करके स्टूडेंट का कंफर्मेशन लेकर के और लगभग दो तीन पेज में आपका ये कंफर्मेशन होगा और ये पेज को आपको इस हार्ड कॉपी के साथ अटैच कर देना है और बीस को तीनों को यहाँ पर अटैच करके पिनअप करके और आपको स्पीड पोस्ट कर देना है बीसीसी बोर्ड के एड्रेस पर। बीसीसी बोर्ड का एड्रेस आपको पता होगा, मैं डाल भी दूंगा यहाँ पे। बीसीसी बोर्ड के एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है स्पीड पोस्ट के माध्यम से, जितना जल्दी हो सके दो चार दिन के अंदर में, ठीक है। और सभी कॉलेज के स्टूडेंट अभी ऐसा कर रहे हैं। देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि बीसीसी बोर्ड का, अगर आपको बीसीसी बोर्ड का कोई ऑफिशियल ईमेल आईडी मिलता है, अगर आपको बीसीसी बोर्ड का कोई ईमेल आईडी मिलता है तो आप वहाँ पर ये नोटिस, ये जो लेटर है आप वहाँ पे डायरेक्ट सेंड कर सकते हैं और आपको संभवतः कोई ना कोई रिप्लाई ज़रूर आएगी, ठीक है। बाकी आप अपने तरफ से जो भी अभी देखिए यहाँ पर एक दो दिन के अंदर में यहाँ पे ट्विटर कैंपेन का भी प्रोग्राम रखा गया है, तो देखते हैं आगे क्या होता है। अगर आप लोग लेकिन सहमत हैं तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपना इस पोस्टपोन करवाने के लिए एक दूसरे का मदद करेंगे, ठीक है। अगर ये आप लोग प्रयास अगर सफल रहता है तो ये एग्ज़ाम को पोस्टपोन कराने के लिए आप लोग सफल रह सकते हैं। देखिए ये मुद्दा बहुत ही जायज़ है, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं होगा कि पच्चीस तारीख को आप सेमेस्टर का एग्ज़ाम दीजिए, छब्बीस को इसका, फिर सत्ताईस को दीजिए। तो इसीलिए अगर एक बार इस मुद्दा को अगर आप लोग नहीं उठाते हैं तो आपको बार बार, आप 2020 में भी आपको पता होगा कि 2020 में भी ऐसा किया गया था और 21 में भी ऐसे ही हो रहा है। तो ये मुद्दा आपको इस बार उठाना है और देखते हैं क्या होता है। आप लोग लगे रहिए, जो भी अपडेट आती है कॉलेज की तरफ से, कॉलेज ग्रुप के तरफ से मैं आपको देता रहूँगा, ठीक है। Thank you for watching my video.